सब्सक्राइब किजिए टेक्निकल सूरज यूट्यूब चैनल को और बेल के आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेक्नॉलिज वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में जिसका नाम है टेक्निकल सूरज दोस्तो जैसा क्या आप जानते हैं आज फ्राइड़ है फ्राइड़ यानि कि MIUI डेफलोपर रोम के रिलिज होने कर दे जिया दोस्तो MIUI डेफलोपर रोम की जो अपकमिंग बिल्ड है 7 7.4.6 इसे आज रिलिज कर दिया गया है और आज इस वीडियो में आपको इस अपडेट की कुछ ओवर व्यू और चैनलोग के बारे में बताऊंगा तो बने रहे हैं हमारे साथ और हमारे इस वीडियो को पूरा वाच करें ताकि आप अच्छे से जान सके इस अपडेट की चैनलोग प्रिवियू के बारे में तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं पैट्रिक्स एक्स आई चो की है माई फोरॉम के एड्मिनिस्ट्रेटर एंट के द्वारा एक थ्रेट पोस्ट किया गया है मीवाई ग्लोपल बेटा रॉम 7.4 इस्ट Tamam is के रिल आपडेट के बारे में और इस थ्रेड में मैं आपको इस अपडेट के फूल जेज़ुकिट्ट बीस के बारे में भी बताऊंगा तो चलिए दोस्तों देखते हैं लोग किये गये हैं prioritize में दूस्तों यह यहाँ पी देख सकते हैं उपडेट की है लग बैस जैसा कि आँ देख सकते है और new smarter and more efficient CPU allocation strategy और दूसरा जो है switches for common setting in results optimization use search to select your time zone time zone पे कुछ optimization किये है और common settings में कुछ switches की भी option दी गई है इस update में तो यह बहुत ही अच्छी बात है और खास करके system optimization पे भी कुछ ध्यान दिया गया है इस update में देख सकते हैं दोस्तों आप smarter and more efficient CPU allocation strategy और settings में क्या provide किया गया है देख लीजे switches for common setting in search result search result जो है उस पे कुछ common settings किये गया है इस update में ताकि हमें कोई problem ना हो manually search करते वक्त और दोस्तों यहां पर देख सकते हैं time zone में भी कुछ optimization किये गया है search के लिए और यहां पर देख सकते हैं MI forum पे भी कुछ optimization किया गया है यहां देख सकते हैं added daily check-in features check-in everyday to win prizes और screen recorder option in feedback optimization device name automatic detection in feedback voting error in poll threads जो की voting error है in poll threads उसमें कुछ error आ रही थी तो इस update में इस bugs को fix कर दिया गया है attachment download error in some cases जब कभी हम attachment download करते थे हैं MI forum के द्वारा तो उसमें error आ जा रहा था तो इस update में इसे भी fix कर दिया गया है features threads loading issue in some cases features जो की एक बहुत ही popular thread है उसे loading करते वक्त कुछ issues आ रही थी पिछले update में MI forum map पे तो इस update में इस bug को solve कर दिया गया है display error caused by funds changing funds changing करते वक्त कुछ display में error आ रही थी वो भी इस update में solve कर दिया गया है तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं इस update में बहुत सारी changes किये गये हैं जो कि एक developer update है 8 point MIUI 8 की 7.4.6 तो यह बहुत भी अच्छी बात है तो दोस्तों अगर आप एक developer room users है तो आप फटा फट से अपने अपडेटर app पे जाईए और वहाँ से इस update को download करके अपने device पे install कर ले और अगर आपको यह update नहीं मिलती तो मैं आपको अपने इस video की description में इसकी download link provide कर दूँगा ताकि आप वहाँ से इस update को आसानी से download करके अपने device पे install करके इस update का मज़ा ले सके तो दोस्तों आजके इस video में बस इतना ही अगर आपको हमारे इस video पसंद आया होगा तो ज़रूद से like कर ले और अगर आप हमारी इस channel पे नए हैं तो subscribe भी कर ले और अपने friends के साथ share भी कर ले ताकि वह अभी हमारी इस channel के बारे में जान सके तो दोस्तों आजके इस video में बस इतना ही फिर मिलते हैं आपसे फिर नई अगले video में नई updates के साथ तब तक के लिए जैह हिंद बंदे मातरम